हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को हमने इस तरीके से यहाँ पर फोल्ड करके रख लेना है। कपड़े के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है और एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा करेंगे। इसके बाद टोटल लंबाई लेंगे। साढ़े चौदह इंच पे मैंने यहाँ पर मार्किंग किया है। साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। जितना भी लेंथ आपको तैयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। ये डिज़ाइन मैं बोट नेक के अकॉर्डिंग बना रही हूँ, तो उसी के हिसाब से शोल्डर एंड आर्म होल लिए हैं सात इंच। चौथी साइज़ का ये बैक पार्ट है। शोल्डर और आर्म होल सात इंच पे मैंने यहाँ पर मार्क किए हैं और चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच भी ले सकते हैं। आधा इंच हमने शोल्डर को डाउन रखना है, वन इंच पे आर्म होल की गुलाई देनी है। कमर अट्ठाईस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग पूरा करने के बाद हमने इसे कटिंग कर लेना है। बैक पार्ट को मैंने कट कर लिया है। अब मैं गले का मेजरमेंट ले रही हूँ। गले की चौड़ाई रखी है चार इंच, अगर आप कम पहनते तो साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं। गले की लंबाई रखी है मैंने साढ़े तीन इंच। नेक विड्थ रखी है चार इंच, नेक लेंथ रखी है साढ़े तीन इंच और इस तरीके से हमने यहाँ पर बोट नेक का शेप दे देना है। बोट नेक डिज़ाइन बनाने के बाद नीचे की तरफ मार्किंग करेंगे ढाई से तीन इंच पर। तो यहाँ पर मैंने तीन इंच पे मार्किंग कर दिया है और नीचे से विड्थ लिया है साढ़े तीन इंच। आप चार इंच भी ले सकते हैं अगर बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद हमने यहाँ पर विड्थ में पौना दो इंच पे मार्क करना है। लेंथ में आप अपने अकॉर्डिंग ढाई से तीन इंच ऊपर की तरफ मार्क कर सकते हैं, साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं। अब हमने यहाँ पर डिज़ाइन ड्रॉ करनी है, तो इस तरीके से आप चाहें तो यहाँ पर जो मैंने नीचे की तरफ शेप को सीधा रखा है तो आप सीधा रख के भी ऊपर की तरफ से गोलाई कर सकते हैं या फिर नीचे से भी इस तरीके से घुमाते हुए मार्किंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये डिज़ाइन इस तरीके से बना लिया है। जितना भी चाहें आप इसे ब्रॉड कर सकते हैं अपने हिसाब से, कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। इससे और छोटा बनाना है आपको तो और छोटा नेक आप ड्रॉ कर सकते हैं, बड़ा करना है तो और ज़्यादा आप इसे ब्रॉड करके भी ले सकते हैं। तो मैंने इसे मीडियम ही रखा है, ज़्यादा ब्रॉड नहीं किया है। नेक विड्थ साढ़े तीन इंच लेते हुए नीचे से मार्किंग किया है। अब मैंने गले को कट कर दिया है, तो गले की कटिंग हो गई है। ऊपर वाला गला भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे।
ये देखिए, नेक की कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है और अब हमने कटिंग कर लेना है इसे मेन फैब्रिक पर। मेन कपड़े पर मैंने इसे कट कर लिया है। अब हमें पेपर पेस्टिंग लेना है। पेपर पेस्टिंग डबल फोल्ड करके नीचे की तरफ रख लेंगे और इस तरीके से अब हमने यहाँ पर मार्किंग करना है। आप चाहें तो नीचे की तरफ आप पेपर पेस्टिंग लगाएं, ऊपर की तरफ नहीं भी लगाएंगे तो आप क्रॉस पट्टी से गले को बना सकते हैं। मैं ऊपर और नीचे दोनों तरफ पेपर पेस्टिंग लगा रही हूँ, इसलिए मैंने एक बड़ा पेपर पेस्टिंग लिया है ब्लाउज़ की लंबाई के बराबर और उसे इस तरीके से कट कर दिया है। पहले हमें एज it is marking करना है, फिर बाहर की तरफ से एक इंच बढ़ाते हुए इसे कट कर लेना है। अब मैंने लिया है अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा, उसके ऊपर हमें इसे सेट कर लेना है। आप चाहें तो प्रेस से इसे कपड़े के ऊपर पेस्ट कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह सिलाई लगाकर भी इसे अटैच कर सकते हैं। तो कटिंग देखिए यहाँ पर पूरी हो गई है और अब मैं कर रही हूँ इसका स्टिचिंग। सबसे पहले नीचे मेन कपड़े को रखेंगे और अस्तर वाले कपड़े को जमाते हुए इसके ऊपर रखकर पिन अटैच कर देनी है। बराबर से रखते हुए हमने पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है। अच्छे से गले के ऊपर मैंने पिन लगा दिया है और अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाएंगे सबसे पहले ऊपर नेक की तरफ, इसके बाद नीचे की तरफ सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हाथ से एक बार कपड़े को फिनिशिंग दे देंगे। इसके बाद हमने चारों तरफ से इस पर सिलाई लगा देनी है और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है इसे हमने कट करके निकाल देना है। ये देखिए अस्तर के बराबर से पूरे ही पैटर्न को कटिंग कर लेंगे। अस्तर के कपड़े को मैंने कट कर दिया है। इसके बाद हमने पेपर पेस्टिंग लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है, कपड़े के साथ इसे अटैच कर देना है। बाद में इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट कर देंगे और इस तरीके से थोड़ा कपड़ा छोड़ेंगे फोल्ड करने के लिए। अब हमने इसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने से पहले आप कट ज़रूर लगाएं, तभी कपड़ा आसानी से फोल्ड होगा यहाँ पर। तो इस तरीके से पूरे ही फैब्रिक को हमने फोल्ड कर लेना है। अब नीचे की तरफ पेपर पेस्टिंग को रखेंगे और इसके ऊपर अस्तर वाले कपड़े को रखना है। बैक पार्ट को अच्छे से जमाते हुए पिन के साथ इसे अटैच करेंगे। पिन के साथ अटैच करने के बाद हमने सिलाई लगानी है। तो मशीन का एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए पूरे ही नेक पर सिलाई लगाएंगे इस तरीके से।
इसके बाद हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। बीच का जो कपड़ा है इसे कटिंग कर देंगे और पैटर्न पे छोटे छोटे कट लगा लेंगे ताकि आसानी से कपड़ा फोल्ड हो जाए। कपड़े को अब हमने अंदर की तरफ पलट के सीधा कर लेना है। आप चाहें तो प्रेस लगा सकते हैं या फिर हाथ से भी फिनिशिंग कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से फिनिशिंग कर दी है। नीचे वाला जो नेक है वो मैंने बना लिया है और इसी तरीके से हमने ऊपर वाला गला भी बनाना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके साइड से इसे भी फोल्ड कर लेंगे और नीचे की तरफ पैटर्न को रखेंगे। दोनों तरफ अच्छे से पिन के साथ इसे अटैच कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं। फिर हमने एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए लगानी है। इसके बाद इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर देखिए सिलाई लगा दी है। अब हमने कमर में प्लेट्स डालनी है तो दोनों ही तरफ चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगाएंगे, सेंटर से कपड़े को फोल्ड करते हुए। इसके बाद मैं अटैच कर रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। इस तरीके से कमर पट्टी को अटैच करेंगे, कट करके आगे की तरफ फोल्ड करेंगे, फिर एक सिलाई इस तरफ लगाएंगे। फिर हमने इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा देनी है। तो देखिए पार्ट मेरा कंप्लीट हो गया है। अब मैं दूसरी तरफ भी कमर पट्टी लगा रही हूँ। दूसरी तरफ से भी मैंने कमर पट्टी लगाकर इसे पूरा कर लिया है। अब हमें इसे डबल फोल्ड करते हुए एक मार्किंग कर देनी है जहाँ पर हमने पट्टियों को लगाना है। लूप बनाकर लगाने हैं। आप चाहें तो रेडीमेड वाली डोरी के लूप बनाकर भी लगा सकते हैं। मैं कपड़े के लगा रही हूँ। डेढ़ इंच की या दो इंच की विड्थ में आप कपड़े को कट कीजिएगा और इसकी पट्टी फोल्ड कर लेंगे। तो डबल फोल्ड करते हुए एक सीधी सीधी सिलाई हमने इस तरीके से यहाँ पर लगा देनी है और फिर दूसरी तरफ से भी इसे सिलाई लगा देनी है। इसके बाद इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे लगभग 1.5 इंच के लेंथ में। इसके बाद नेक के ऊपर इसे अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर हमें इसे रखते जाना है और इस तरीके से सिलाई लगाते जाना है। टोटल मैंने यहाँ पर पाँच लूप अटैच किए हैं। थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए लूप को हमने इस तरीके से लगा लेना है और दूसरी तरफ भी मैं इसी तरीके से टोटल पाँच लूप लगाऊंगी। एक जैसे ही आने चाहिए आमने सामने की तरफ।
ये देखिए मैंने यहाँ पर लूप अटैच कर दिए हैं दोनों तरफ बराबर से। इसके बाद हमने गले के ऊपर लेस को लगाना है, तो बराबर यहाँ पर रखेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग लेस यहाँ पर लगा सकते हैं। गले के शेप से बिल्कुल बराबर मिलाते हुए लेस को लगाना है। आप इस नेक को सिंपल रखना चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं। मैं सिर्फ नीचे वाले पार्ट पर लेस लगा रही हूँ। लेस लगाने से हमारा जो नेक है वो बहुत ही अच्छा दिखता है और अलग से ही लुक आ जाता है नेक में। तो बराबर से रखते हुए हमने लेस को यहाँ पर अटैच कर देना है। लेस के ऊपर डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि लेस अच्छे से बैठ जाए। और लेस लगाते समय लेस को आप बिल्कुल भी खींचे ना, इससे फिनिशिंग नहीं आती है लेस में। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से लेस को अटैच कर दिया है। बीच वाला जो पैटर्न है यहाँ पर हमने चौकोर कपड़ा लेकर इसे ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है। अब मैं ले रही हूँ रेडीमेड वाली डोरी। डोरी को हमने लूप के अंदर से अटैच कर लेना है। सेफ्टी पिन की मदद से देखिए डोरी को इस तरीके से अटैच करेंगे दोनों तरफ से बराबर रखते हुए। लेंथ में आपको डोरी को ज़्यादा लेना है और इस तरीके से दोनों तरफ से पहले बराबर करेंगे डोरी को, फिर क्रॉस में करते हुए डोरी को अटैच करना है। यहाँ पर एक एक लूप छोड़ते जाएंगे, फिर दूसरी तरफ वाली डोरी में सेफ्टी पिन लगाएंगे और जो ये जो लूप हमने छोड़े हैं यहाँ पर से निकालेंगे इसे। और जो लटकन बनाया हुआ है लटकन को नीचे की तरफ अटैच कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर कोई हैवी लटकन बनाकर भी लगा सकते हैं या रेडीमेड वाला लटकन भी लगा सकते हैं। दोनों तरफ इसी तरीके से हमने इसे अटैच कर देना है। और इसी के साथ मेरा ये जो नेक डिज़ाइन है वो बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।